हमने इससे पहले SDM के बारे में जाना था कि SDM की Facilities क्या होती है Who is DSP? कि DSP कौन होता है? कि सर मुझे इसके Salary के बारे में बता दो कैसे Promotion होता है? जो Real Fact क्या है? उसकी भी बात करेंगे हम के DYSP का कैसे Promotion होता है? कि सबसे बड़ा Motivation क्या है? कुछ लोग SDM को छोड़के DYSP बनना चाहते है वो रिजर रहता है उनका ग्यार बर्दी मुझे पहनना है बर्दी उनका एक Motivation होता है एक आम इंसान को भी इसके बारे में पता होना चाहिए कि DSP क्या होता है? हलो जोस्तों जैसे आपको पता है हम लोगों ने एक सीरीज स्टार्ट की थी जिसमें Officer Series थी उसमें हमने क्या जाना था कि कैसे UPPCS के Officer बनते हैं UPPCS के थुरू कौन-कौन से Officer बनते हैं तो इस सीरीज में हमने इस से पहले SDM के बारे में जाना था तो आज हम जो cover करने जा रहा है , कि DSP कौन होता है तो आज इसके बारे में जानेंगे कि इसकी responsibilities क्या होती है facilities क्या इसको मिलती है इसका बर्क क्या होता है salary क्या होता है जो हर कोई person जानना चाता है तो में इस में क्या हूं है जो प्रिजेंट की सेलरी है एक मेरा दोस्त जानेंगे इसके काम क्या है तो चलिए जानते हैं जादा देर ने करते हुए अच्छे से जानते हैं सीखते हैं इसके बारे में आपके लिए बहुत से लोगों का मोटिविशन होता है डिवाइस्पी की सबसे बड़ा मोटिविशन का है कुछ लोग सबसे बड़ा जो हमारा बहुत से लोग आप उनके इंटरव्यू देखो या कुछ भी देखो वो ओलते क्यार में सोसाइटी में कुछ चेंज लेना आता है तो वो सबसे बड़ी बात है मोटिविशन बरदी हमारा बरदी मोटिवशन होगा बरदी मिल जाओ लिए तो काम भी होना चाहिए लेकिन एक कुछ न कुछ incarnate क्या होता है क्या इसके बारे में अच्य से जानते ठीक है तो देखते हैं इसके बारे में तो सब से पहले क्या है कि मीनिंग ऑफ डी इसके बारे में जाने एक आम इंसान को भी इसके बारे में पता होना चाहिए कि क्या होता है समझ गया ना तो जान लेते हैं कि DSP का फुल फॉर्म है कि DSP का एक फुल फॉर्म आपको देखा जाएगा तो दा पॉपूलेट टर्म DSP इस्टेंट फोडिप्टी सुपर इंटेंडेंट और पुलिस हिंदी में बात करें लोग लोग पीए सब DSP का आर्थ होता है पुलिस उप अधिच्छिक हिंदी में पुलिस उप अधिच्छिक उसको बोलते हैं या इंग्लिस में बात करें तो आपने देखा होगा डिप्टी सुपर इंटेंडेंडेंट और पुलिस ठीक है जब हम बहुत छोटे होते थे जो लोग देना चाहते हैं एक जाम तो पूंचा जाता था कभी के डेफिनेशन बताओ डिवाई एस्पी की डेफिनेशन बताओ समझगा ना ठीक है पता होना चाहिए आपको बेसिक जानकारी तो आप क्या है कि इंट्रोडेक्शन ऑफ डिएस्पी का थोड़ा इंट्रोडेक्शन हम देख लेते हैं कि डिएस्पी के बारे में दपोस्ट ऑफ डिप्टी सुपर इंडेंट और पुलिस इस बन ऑफ इंड की बात करें या नाइब तैसी लर्ग की बात करें तो वह चीजी क्या है कि इसी एक्जाम के थुरू होती है तो सबसे एक अच्छी पोस्ट मानी जाती है डिवाई एस्पी को ठीक है अच्छा एक एक रेस्पेक्टफुल सोसाइटी में भी रेस्पेक्टफुल पोस्ट मान यह आपको पता होना चाहिए वार एस्टेमली इंपोर्टेंट सेंस देबर फुर्दयर वैल फिर आप दा सुसाइटी सोसाइटी के बात करते हैं अब सुसाइटी के वैल फिर की कि कैसे हमें एक सुसाइटी में एक सांती पैदा करें जिससे एक प्रोड़क्टिव काम कर सके वो समझ गया तो यह चीज़े आपको बेसिक पता होना चाहिए अब देख लेते हैं कि क्या है आगे भी जानते हैं इसके बारे में अब देखा हुआ कि ऐसा देखा डीएसपी का एगा तो इसा होता है कि इनके तीन स्टार लगे होते हैं यह आपने देखा होगा लोग पहले बहुत स्टार पर ध्यान देते थे कि किस्टार मिलें गया मुझे यार तीन स्टार की जाब करने एसा एक मोटिवस्ण होता था कि D.Y.S.P मुझे बनना है लाइफ में गहरा आन करना ऐसा मुटिबेस्टन होता है लोगों का तो डवा एस्प का स्परिज्टेस्ट का स्परेंट का पूलिस्थ तो ऐसा होता है उन का और इस你们 को कई जगे पर असस्टेंट कमिस्ट्टे कंश्टर पूलिस भी बोला यए यह भी पता होने में लेसी पी बोलते हैं जैसे हर्याना में रहाद इस्वी को अभी बोलते हैं दूसरे स्टेट मे में भी कुछ-Kुछ लग रहता है तो यह चीज आपको समझ्वेंद के डिप्रेंट नाम भी होते हैं तो क्या-क्या नाम होते हैं Istbti पुलिस उपदीच्छी की बात करें तो इस्टेट पुलिस फोर्स हाईयर रैंकिंग ऑफिसियल आर नौन आज डिप्टी सुपरिदेंट आफ पुलिस ठीक है यह यह इन दा सेम पोजीशन एज असेस्टेंट चीप पॉलिस इन टरम्स पोवर ए सेमिय बाइब स्टेट में ऑलग नाम से खना जाता है दोनों बरावर है कि पोस्ट कर देते हैं कोणक़ से उत्राखंड में पोस्ट कर देते हैं एजस्टा रायस्तान में भी कर देते हैं तो यह जन्रल पीपीटी है हमारी जिसे में हम उत्तर पर देश की तो बात करेंगे लेकिन ओवरॉल एक इस्टेट जो सिविल सर्विसेज हैं इसकी बात इसमें की गई है और देट इएसपी आलों ऐसे सब्ड्भीजिन रफ Tapi जो और यह वह साढ़्ड फिज की बले में चीन पुलिस ऑफ़िजिन इसको क्या सब्डन की सब्डिवीजन थीज ऑफीड़ीज इन ओन्यर रच देण असेस्टेंट सुपरडेंट ऑफीसर अपने देखा होगा कि यूपी एस्पी निकाल लोग आते वह ऑजजे एस्पी आप बोल सकते हो ठीक है अब क्या एलिजबिल्टी क्राइटेरिया जो सब को पता होना चाहिए क्या और कैसे कोई परसेशन आप कोई बनना चाहते ओर इस एक्जाम में आना चाहते तो कैसे बने यह अंफंभण को पताu हो नीच चाहिए एक्जाम में आ आप आना चाहते हैं तो देख लेते हैं क्या क्या इसके लिए रिकॉरमेंट है एक्जाबट उसको हम इसका DSP बना देंगा नहीं कोई भी आप सरकारी जॉब होगी तो आपने देखा हुगा हमारा इंडिया का सर्टिजन ही बन सकता है कोई दूसरा परसल नहीं बन सकता है ठीक है यह हुआ केंडिडेट मस्ट भी यहाँ पर क्या है कि इन्होंने इन जेनरल बोल दिया है कि 21 से लेके 30 लेकिन UPPCS की बात करें हम UPPCS की बात करें तो उसमें जो एज लिमिट है उसमें जो एज है वो एज है हमारी 21 से लेके 40 के बीच में यह आपको पता होना चाहिए और क्या है कुछ ज बहुत अच्छे से देख सकते हो ठीक है पर सकते हो तो यह हो गया UPPCS के लिए दूसरे क्या है कि आपको बता दिया कि 5 साल का छूट मिलता है कोई STSC का होगा OBC को भी को छूट मिलता है अब क्या है graduate होना बहुत जरूरी है बैचलर्स डिग्री आपके पास होना चाहिए वह पोस्ट के लिए UPPCS से अब देना चाहते हैं तो आपके पास बैचलर्स डिग्री होना बहुत जरूर है ठीक है वह भी रिकनाज्ट इनविसिटी से मेल कंडिट की जो हाइट है इन जनरल नों बताई और स्टेट की 168 लेकिन UPPCS की हम बात करें UPPCS की बात करें तो यह भी आ 165 रखा है 165 मेल के लिए यह किसके लिए मेल के लिए फीमेल के लिए भी बता देता हूं फीमेल के लिए हाइट आपकी होनी चाहिए एक सो बाबन तो यह सेंटीमीटर में है सेंटीमीटर सेंटीमीटर यह फीमेल यह यूपी में है ठीक है तो यह चीज़े आपको पता होनी चाहिए कि आपकी हाइट नहीं है इतनी एक पैंसट और आप बनना चाहते हो डिएस पी तो आप नहीं बन पाऊगे ऐसी एकसाइज इंसपेक्टर में बन 67 की हाइट वह नहीं तो इसमें फिजीकल रिकॉर्मेंट वाली पोस्ट होती है उसमें क्या है कि हमें फिजीकल रिकॉर्मेंट की कुछ जरूरत होती है एसडियम में हाइट की कोई जरूरत नहीं है वीडियो में कुछ जरूरत नहीं है नाइब तैसिलदार में कोई जरूरत नहीं लेकिन जो पोस्ट क्या है कि थोड़ी फिल्ड वर्क बैसी है जो जिसमें बर्दी पैंदी जाती है तो हमारा एक सेस्टम माना जाते है कि मिनिम प्रोसेज क्या होने चाहिए कि क्या प्रोसेज है जिससे हम डीएसपी बने समझ गया तो डीएसपी कैसे बने उसके लिए जानते हैं कि सबसे पहले क्या है कि अपने पास क्या है कि यूपी प्रोसेज डिवाइड इंटू थ्री इस्टेजज क्या है कि पहले प्रेलिमिरी एक्जाम होगा जैसे आपने क्या है कि माल लोग ने फॉरम भरा है तो उसमें से देखोगे कि माला ने फॉरम भरा और इंटूब लिस्ट में के वल सारसा लोक सेलेक्शन हुआ है हुए ऐसे करके जो पोस्ट होंगी पोस्ट के कोडिंग सेलक्षन होता है तो आप देखेंगे सबसे बड़ी जो प्रॉलम साती है लोगों को प्रारमिक परिच्छा में आती है यहां पर बहुत बड़ी भीड निकाली जाती है कि मालूँ छह लाक लोगों ने दिया फॉर्म ज जब फॉर्म बढ़ते हैं फॉर्म का यह भी बता देता हूं कि क्या फी होती है फॉर्म बनने की मार्च में लगवग निकलता है जनरल के लिए लगबग फी की बात करें तो 125 रुपई है फी का फॉर्म और स्ट के लिए और साथ 25 रुपई है और जो डिसे वेल्ड परसन उ करिए और एक्जम दीजिए आपको पास प्रेलिम्स की तैयारी कीजिए इसके बाद मुख आपका इसमें हो जाता है तो मुख पर इसकार के लिए बुलाए जाएगा बहां पर आप में अच्छा करते हैं तो ओवरॉल आपके माक्स जुड़ेंगे अच्छे माक्स तो आपक फिर इस्टार्ट करो तो यह चीज जो लोग तैयारी कर रहा ह vari है नुanzski ख़ल कyan experts वह घूमता रहता है ठीक है यह शें की जो आई आपको अब देख लेते हैं यह एक्जामक एक मेरे क्या कि आपको दिखाने के लिए एक्जाम एक रादी हम इसे बैठ तक कि ये प्रलिम्स चीज़े हो गई और इसके बारे में जानते कि सेलेक्शन प्रोश्य दीएश्प क्या है कि पोई आपने देखा वह बहुत से एसी स्टेट गवर्मेंट होती हैं जो क्या करती है कि कुछ लोगों को जो गेम में बहुत अच्छा होती जोनों आहे जैसे मालों किसी ने ओलंपिक में कोई पदक जीता या कोई फॉरन में कोई ऐसा कोई इस्पोर्ट हुआ वहां पर अच्छा उसने योगदन किया तो उस स्टेट का उसको डिएस्पी बना सकता है समझके ना जैसे हैं पर क्या है कि हिमादास्क जो है आसाम की पहली मैला डिए जबसक्तिन है कि ऐसे भी आप डिस बन सकते हो एक अध्यकारी बन सकते और यह चीज भी आपको पता होनी मन चाहिए लेकिन यह जो चीज होती है समझ गार्मेंट आप से ज्यादा खुश तो आपको बना देगी नहीं बनाएगी समझ गया ना हो सकता यासे नीरस कुमार जी है जो जो तो नहीं ने जी तो पूरा नाम नीरस चौपला जी आपने देखा होगा जैबलिन में बहुत बड़े उन्होंने ओलम्पिक्स और अभी बर्ड में एक अभी चेंपियंसिफ हो रही थी उसमें भी अच्छा के वहां पर भी गोल्ड जीता तो जहां जिसे स्टेट से हैं उन्होंने भी बहुत सी नौक्री प्रवाइड कियों हो सकता है र बस फिट वैट ठीक है तो यह चीजे पता होनी चाहिए अब क्या है कि बहुत इस डाटेफरेंस वीट्वीन डीएसपी एंड ऐसीपी ठीक है तो डीएसपी और यह सीपी हमने पहले आपको बता दिया था दोनों सेम पोस्ट हैं कोई अंतर नहीं है बस होता क्या है कि बस ए पूलिज सिस्टम आपको समझ में आ गया हुआ उपी के लगबग 6 सहरों में आपने गाजियाबाद का नाम सुना होगा कानपुर का नाम सुना होगा आगरा भी है तो पूलिस क्या होता है कि जैसे क्या होता है कि पहले जो IPS होता है उसको अपनी डिसिजन लेने के लिए तो वो सिस्टम भी पता होना चाहिए तो पुलिस में पुलिस सिस्टम में उसको एसीपी बोला जाता है यह चीज पता होनी चाहिए और जो नॉर्मल कंडिशन होती है नॉर्मल पुलिस सिस्टम में उसको क्या बोला जाता है डीएसपी बोला जाता है यह चीज आपको समझ मे यह चीज होई आप क्या किया है the purpose of a DSP is to maintain law and order तो roles of DSP, DSP के काम क्या है यह थोड़ा हम जान लेते कि DSP के काम क्या है तो purpose is DSP to maintain law and order आपने देखा हो law and order का काम करना रहता है जितने भी citizen है इंडिया के या कोई भी person हो उसकी सुरच्छा करना भाई भाई क्या काम नहीं सुरच्छा करेंगा तो कुछ भी लौण और नहीं होगा तो कुछ भी गलत काम हो सकते तो यह आपको पता होने चाहिए डियस पीडू दिस भाई पैट्रोलिंग करते हैं आपने देखा होगा डियस पी यह भी काम करता है प्रिवेंट क्राइम को रोकने क के लिए यह काम करते हैं लोगों को educate करने का भी काम करते हैं तो बहुत से इनके काम रहते हैं यह चीज आपको पता होनी चाहिए दा function of DSP is to carry out the orders of the SP SP जो इनको order देता है उसका भी इनको पालन करना रहता है कि SP ने बोला आपको यहां जाना है यहां कुछ राइट्स हुआ है वो भी इनको रोकना रहता है ठीक है यहां पर क्या है इनका एक सबसे अच्छा function वह यहां पर नहीं लिखा है मैं वह भी बता देता हूं यह लोग क्या करते हैं कि इनका जो काम रहता है कि जितने भी SC और ST Act के तहट केस दर्ज होते हैं उनको भी देखना रहता है दूसरा क्या है कि जितने भी डौरी एक जौरी केसिज होते हैं जितने भी दहिज प्रता के केसिज होते हैं यह भी देखते हैं तीसरा क्या रहता है पुलिस स्टेशन के क्या करते हैं पुलिस स्टेशन की बी एक जांच करते रहते कि पुलिस स्टेसन पर सभी से काम हो रहाए कि नहीं हो रहा तो इसको यह काम भी आपको पता होनी जाए की यह भी यह देखते हैं साहर साथ में कारा च्र्लार कैसी पर्सन को अरेस्ट करना तो यह चीजी तो आपको पता ही होATA अब responsibility of DSP वही चला है maintaining एक simple भासाम बात करें कि law and order को maintain करना crimes की उनको जांच करना criminals को पकड़ना patrolling the areas एरियाज को पैट्रॉल करना उनकी सुरच्छा करना कोई भी किसी परसन को help चाहिए वो भी इनको call कर सकता है community को क्या करना है crime से बचाना है लोगों को अभियर करना तो एक तरह से हाँ इनों ने समरी बता दी कि क्या चीज़ें हैं इसकी ठीक है अब देख लेते हैं कि facilities provided to dsp by the government सरकार द्वारा एक dsp को क्या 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 फायदे मिलते हैं एक होता नहीं कि सबसे बड़ा एक motivation होना चीज़ें कि भाई क्या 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 फायदे मिलते हैं तो देख लेते हैं सबसे बड़ी बात क्या है कि इनको एक four wheel vehicle मिलता है महंद्रा वोलोय या टोयटा इन प्रिजेंट 24 into seven कि जो एक गार्ड रहता है इनके घर पर वो हमेसा प्रिजेंट रहता है बहुस्ते लोग चाते हैं क्यार एक human tendency होती होती है क्यार मेरे भी कोई मुझे सम्मान देने के लिए हो तो परसन जब आएगा यह सर आई है दर्वाजा खोला है लेकिन एक समझदार यह सिरे इंसान क्या ज़्यादा के रहता है अपने काम पर फाकश सचाधा करता है और आपको भी यह चीज़े ठोड़ी यह चीज़े सब्सक्राइब लोगे किया एक परसन को होना चाहिए लेकिन लोग क्या इसंथ में ज्यादा फस्च जाते हैं तो वह अलग बात है वन प क्या रहता है कि पुलिस ऑफीसर भी रहते हैं जो उनकी सुरच्छा करने के लिए ऐसा नहीं के मालों कोई भी आए कुछ भी करके चला जाए तो यह हो गया समझ गया आप गवर्मेंट पेड टेलीफॉन विलता है हाइघ लास अक्योमोडेशन मिलता इनको रहने के लिए घर मिलता है ठीक है पैंसन इनके पत्नी को जो भी है इनकी पत्नी मालों इनको पक्छो जात तो पत्नी को पैंसन भी मिलेगे नकी जिससे उसका जिंदगी चल सके तो यह चीजे हैं आप देख लो यह दो आप से एक बर्दी हमारे पास होगी बर्दी को लोग देखते ही एकदम सलूट सा करते हैं लोग जानते क्यार भाई DSP आ गया आप अच्छा काम भी करते हो तो लोग और अच्छे से जानते हैं समझगा ना तो कुछ फैमस आपने DSP या IPS का नाम सुना होगा तो यह आप देख सकते होगा कि आर पहले इतने स्टार मिलेंगे इतने स्टार मिलेंगे तो वह बहुत ही है एक और दोस्ति बोल ला था कि हमारा प्रोमोशन क्या है कि DSP को यह एसपी बनने के लिए एडिशनल सुपर डेंटर पुलिस बनने के लिए 12 साल लगते बहुत बड़ा टाइम है तो उस पर कुछ चैंजिस करने के अभी बात हो रही है तो किसी भी स्टेट का सबका अपना प्रोमोशन का तरीका अलग-अलग है वो क्या कमेटी पर और पुलिस बनता है एसपी फिर उसको सुपर डेंटर पुलिस एसपी बनाए दिया जाता है मिस इंडर्क्टी आईपी एस बोलते हो लेकिन इसको बनने के लिए बहुत बोच चाहिए यह आपको देख रहा होगा बहुत सी प्रॉलम से क्या 55 साल के हो गए और आपका प्रम लेते रहते हैं उनको पता है कि यहां पहुंचने के लिए मुझे 20-30 साल लग जाएंगी और मैंने एक्जाम करेक कर लिया तो अगले साली में एसपी बन जाओं तो यह रहते हैं तो यह पता होना चाहिए तो देयार मोर रंक सेंदा पॉलिस डिपार्टमेंट डैट बन के रीच इन बंस केरियर बट एन ऑफिसर फॉम ना इस्टेट पीसिया से लेस चांसे लेस चांसे होते हैं को टूरीच दा एड़ पैनाइकल जो बड़ी पोस्ट होती है उसवार कोंचने के बहुत सी प्रॉलम्स होती समझगा ना दा प्रोमोशन पॉलिस सच्छ दैट टेक्स पूरी पूरी आपकी सर्विस में तो यह भी प्रोलम है तो थोड़ा हम दिखाते अब रियल फैक्ट रियल फैक्ट प्रोमोशन यह हम बताते हैं जैसे मैं आज ही अपनी दोस्ट से बात किया था एक डिवाइस पी था अभी वो ट्रेनिंग में था तो मैंने इस वीडियो क को बनाने से पहले उससे बात कि कि भाई प्रोमोशन के बारे में थोड़ा बताओ तो उसने बताए कि आर बहुत कॉम्पिलीकेटेट पॉर्सेज है हर स्टेट का अलग रहता है हम यूपीपीस की बात करें तो आपको देखता होगा पहले तो यहीं बोला कि हमको 12 साल लग आते हैं एक एसपी बनने में एसपी में एडिशनल सुपर इंटेडंट सुपर इंटेडंट और पुलिस समद गया तो आप यह देखो इसको 12 साल लग गए एक कॉम्प्लिकेटर पॉर्सेज जब कैसे होता है कि सबसे पहले क्या होता है डेट ऑफ प्रमोशन यहां पर इनको दी जाति तब प्रमोशन होता है यह प्रोस पोसेज है उसी नहीं बेजा कि process क्या होता है कि पहले एक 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 ग्रेड निकाला जाए ग्रेड वन निकलेगा कुछ दो तीन साल वाद फिर टीन सालवाद ग्रेट सेकंड आता यह अपर प्रोशन आता पीनियर इस अब देख लेते हैं कि वहुत is the salary of DSP बोहुत से लोगं का यही रहता है कि पैसा कितना दे रहे हो समझ गया ना लोगंका बहुत रहता है कि सरा पैसा क्या है तो देख लेते तो मैंने क्या है कि सब्सक्राइब के लिए अलग अलग है समझे ना एक ऐसा भी स्टेट है कि वेस्ट वंगल में अलग पैसा होगा मद्द प्रदेश में अलग है हर्याना में अलग है यूपी-पी-स का अलग है तो ऐसे ऐसे क्या है इनका देख लेते हैं जैसे सत्तावन से बासट हजार है किसका 36 कड का पर मंद्द प्रदेश में लगवा आठ सो नौलाक पैकेज है समझे ना बात की जाए और यूपी-पी-स का मैं बता देता हूं अभी आगे आपको पता चल जाएगा यूपी-पी-स में जो अभी इन हेंड सैलरी मिल लई है वो सत्तर हजार पांसो मिल लई है यह आपको बता दे रहा हूं यह अभी सैलरी मिल लई है सत्तर हजार पांसो रुपए ठीक है यह पर मंथ कि इतना आपके जोनिंग के टाइम पर अब देख लेते हैं कि सेविंथ पे आया था तो अभी यह इन जनरल बताई गई है कि त्रेपन हजास से लेके मिनिमम इतना और हाइस्ट एक लाग सरसट हजार वो डिपेंड करता है किसकी बेसिक सैलरी त्रेपन हजार है और आप दे देख लेते हैं कि जब इंट्री पर डियास्पी जाता है तो यह किसी और स्टेट का दियर एज एबरेज दिया है कि त्रेपन हजार से स्टार्ट होता है पे लेवल नाइन है आपका फिर एक लाग सत्तावन हजार आठ सो रुपाई हाइस्ट भी जा सकता है फिर पेले पेल साल वाद आपकी सैलरी हो जाएगी मिनिमम् एक लाग 31,000 और हमारे दोस्त का अभी पिमेंट हुआ था अभी उसने क्या है महां अगस्त का देख रहे हैं अगस्त लिखा है अगस्त का है और यह को पैसा मिला है डीवाइएस्पी ओफ यूपी सेलरी अब देखोगे कि इसको कितना मिलता है आपको एक्जेक्ट बेतन क्या है इसको मिला चपनाजार सो रुपए बिसेस बत्ता जीरो रुपए कुछ नहीं मिला ट्रेनिंग में अभी चल लाएं साथ यह जब काम में जाएं तो यहां पर कुछ रुपए बढ़ेगा और योग कितना होगा असी हजार साथ सो बासट लेकिन फिर क्या है कि अब देखोगे कटोथी क्या करेंगे 200 रुपए यह बाई काट दिये पी आई एफ जी आई एस कुछ कटोथी होगी फिर एंपी एस कटोथी है जो एक नेसल पैंसन स्कीम होती है बाद मिलेगा बहुत बड़ा अमाउंट काट लिए 7666 आयकर कटोथी दो जार रुपए अन्न कोटोथी 75 रुपए इन हैंड हमने क्या बताय था सत्तर हजार पांसो रुपए इनको मिलते हैं इन हैं यह आपको पता होना चाहिए कि कितने पैसे मिलते तो वह आपको मैं बता दिया आप देख लि 1866 में हुई थी कब जब अंग्रेज थी तो अंग्रेज उने अपनी सिस्टम को इंडिया पर एक कंट्रोल जमाने के लिए एक लौ एंड और बनाने के लिए यह पोस्ट क्रियेट की थी लॉड कॉर्णर वालेस को वाला बोला जाता है कि उन्हों नहीं यह पोस्ट पुलिस उन्हीं सोनत्र में फिर इनको डिप्टी और पुलिस मना दिया तो शकुंतला बसस्ट का नाम था तो यह चीज आपको पता होनी चाहिए दूसरा कहा है कि डिप्टी सुपर्डेटर पुलिस इस इंड कॉमन बेल्थ एंड फॉर्मली इन बिटिस एंपार यह जो व कॉमन बेल्थ के पार्ट आते तो वहां पर यह बहुत अच्छे से यूज होता है एक पुलिस सिस्टम में तो यह पता होना चाहिए ठीक है बिटिस लोग भी करते अपने सिस्टम में एंडियन स्प्रेंटर हीमा दास हीमा दास को भी क्या किया था कि अभी डिप्टी सुप प्रवानित करने के लिए पोस्ट दी गई तो यह चीज आपको समझ मानी चाहिए ठीक है दोस्तों तो अभी तक आपने डीएस्पी के बारे में बहुत अच्छे से जाना और आपनी सीका भी होगा आज जरूर आसा करते हैं बहुत अच्छे से समझ माई होंगी तो आप जर तो चलिए तब तक के लिए धन्य बाद